Hey everyone, welcome to CLAT point. आज का हमारा जो टॉपिक होने वाला है वो ये होने वाला है कि how to score 75 plus in CLAT 2020 paper. कुछ मेथड्स मैं आपको बताऊंगा जिसका यूज करके आपको काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट दिखेगा आपके mocks के मार्क्स में भी एंड CLAT के पेपर के मार्क्स में भी। बट उसके लिए आपको इन चीजों को पॉइंट आउट करना होगा और अपने जो भी आपका पैटर्न है एग्जाम का उसमें इस चीज को फाइंड करना होगा। अभी जब ये वीडियो आगे बढ़ेगी you will realise. आगे बढ़ने से पहले अगर आप CLAT 2024 के लिए मॉक टेस्ट देख रहे हैं तो मात्र 1599 में 35 plus mocks, 200 plus sectional test of each subject आपको सब कुछ मिलने वाला है। डिस्क्रिप्शन से आपको हमारी ऐप का लिंक मिल जाएगा, वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, आप डाउनलोड करके visit कर सकते हैं और डिटेल सैंपल्स देख सकते हैं, मॉक देख सकते हैं। अगर आप क्रैश कोर्स देख रहे हैं फॉर CLAT 2024 तो आपको 7999 में हमारा पूरा कोर्स मिलने वाला है, जिसके अंदर आपके घर पे हम 7 बुक्स भेजेंगे, क्लासेस रहेंगी 2 महीने के लिए, पर्सनल मेंटरशिप रहेगी, मॉक टेस्ट रहेगा, सब कुछ इसमें इंक्लूडेड रहेगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं किस तरीके से आप जो है अपने मार्क्स को इंप्रूव कर सकते हैं। ठीक है, देखो सबसे पहले ना आपको अपनी मिस्टेक्स फाइंड करनी होंगी। ठीक है, कि आपकी जो मिस्टेक है ना वो किस टाइप की है। जैसे आपने 5 मॉक दिए, ठीक है, चलो 3 ही मॉक दिए, मैं 3 ही की बात कर रहा हूं, आपने लास्ट 3 मॉक दिए, इसमें ना आपको अपनी मिस्टेक को एनालिसिस करना होगा कि भाई मेरी मिस्टेक किस तरीके से है, क्या मेरी मिस्टेक फैक्चुअल बेसिस पे है, क्या मैं कोई फैक्ट मिस कर रहा हूं, या मेरी कोई मिस्टेक कॉन्सेप्चुअल बेसिस पे है, या मेरी कोई सिली मिस्टेक है। फैक्चुअल मिस्टेक का बेसिक मतलब यह है कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी। अब आप ये नाम भूल गए हो, ये फैक्चुअल मिस्टेक है, इसके लिए इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है, you can ignore it. देखो फैक्ट ऐसी चीज होती है ना कि बहुत सारे एवरीथिंग ऑन द यूनिवर्स याद करना मुश्किल है ना। अब प्राइम मिनिस्टर का नाम आएगा तब तो बता ही देना, पर कोई ऐसा फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन गलत हो रहा है current affairs के अंदर, या कोई मीनिंग आपसे सिनोनिम पूछ लिया, एंटोनिम पूछ लिया, आरसी के अंदर किसी वर्ड का मीनिंग पूछ लिया, तो ऐसी चीजों को आप इग्नोर कर दो अगर गलत हो रहा है। ठीक है, ज्यादा कुछ नहीं कर सकते हो आप, अपनी जो प्रोसेस है उसको फॉलो करो, आएगा तो आएगा, नहीं आएगा नहीं आएगा। बट जो कॉन्सेप्चुअल एंड सिली मिस्टेक वाला पोर्शन है ना, अगर आप ये मिस्टेक्स कर रहे हो तो आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते हो, आपको इसके ऊपर वर्क करना है। अब पहले हम समझते हैं कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक क्या है। कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक का बेसिक मतलब ये कि कोई क्वेश्चन जो कॉन्सेप्ट के थ्रू सॉल्व हो रहा था आपने गलत कर दिया। जैसे कि सीआर में कोई कॉन्सेप्ट है, अब आपने वो नहीं लगाया ढंग से और आपका क्रिटिकल रीजनिंग का क्वेश्चन नहीं बना। क्वांट का कोई सेक्शन था उसमें आपने कॉन्सेप्ट ही गलत लगा दिया और वो क्वेश्चन गलत हो गया। करंट अफेयर में दिमाग लगाना था, थोड़ा सोचना था, आपने नहीं सोचा, वो गलत हो गया। तो कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक्स पे आपको काम करना पड़ेगा। और सिली मिस्टेक्स तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। सिली मिस्टेक्स कैसे होती हैं, जैसे आप मॉक दे रहे हो, घबरा गए, पेपर में आप परेशान हो गए, हेजिटेट कर गए, तो वहाँ पे आप सिली मिस्टेक कर जाते हो। तो सिली मिस्टेक्स अगर आप करते हो तो ये भी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, इस पे आपको काम करना होगा। सिली मिस्टेक्स दूर करने के तरीके यही हैं कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा पॉसिबल हो एग्जाम लाइक एनवायरनमेंट पे मॉक टेस्ट दो, गेट बंद करके आराम से अकेले में। अगर कोई आपके आसपास दोस्त रहते हैं तो उनके साथ ग्रुप में आ जाओ, इकट्ठा होके मॉक दो। अगर coaching में हो, कुछ फ्रेंड्स बने हुए हैं, घर से पेपर दे रहे हो तो एक गूगल मीट के थ्रू कर लो, जिससे एक दूसरे का फेस दिखता रहे। तो these things can improve in silly mistakes. Silly mistakes होने का बस एक ही दो रीजन है, पैनिक करना, बहुत जल्दी में बढ़े जाना, इस तरीके की चीजों पे करना, ठीक है। तो ये आपको दूर करने हैं। अब एक और एक क्वेश्चन रहता है स्टूडेंट्स का, अभी हम इस पे बात करेंगे इन तीनों टॉपिक्स पे, लेकिन उससे पहले जो नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स को लेके भी ना बहुत जिज्ञासाएँ रहती हैं और उसकी वजह से भी काफी सारे क्वेश्चंस के आंसर बच्चे गलत कराते हैं। जैसे क्या होता है कि दिमाग में रहता है कि यार उस टॉपर ने तो बोला था कि 85 नंबर का अटेम्प्ट, मतलब मिनिमम 85 करना होगा तभी 120 नंबर्स में से सिलेक्शन होगा। अब आपको क्वेश्चन आ ही रहे हैं 65, आपने 85 कर दिए, नेगेटिव ज्यादा करके आ गए, सब चौपट हो गया। तो नंबर ऑफ अटेम्प्ट कैसे डिसाइड करोगे? देखो यार, आप जब पेपर देने जाओगे ना तो नौसिखिया थोड़ो, बात समझ रहे हो, आप जब पेपर देने जाओगे तो ऐसा थोड़ो कि बस उठे उस दिन और पेपर देने चले गए। भाई आपने उस एग्जाम्स के लिए कोई तैयारी करी है, कुछ नहीं तो 20-22 mocks दिए होंगे मिनिमम, मिनिमम बता रहा हूं। आपको पता है पेपर टफ कौन सा होता है, इजी कौन सा होता है। आप जब पेपर देखोगे ना, आपको सबसे पहली चीज ये फील करनी होगी कि पेपर कैसा है, is it easy, is it hard, is it lengthy, क्या है ये, और अपने नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स आप उस हिसाब से डिसाइड कर सकते हो। पहली चीज तो ये होनी चाहिए जितने क्वेश्चन बनते हैं सारे अटेम्प्ट करने, बट अगर नहीं बनते तब भी इतना भी नहीं छोड़ के आ जाना है कि भाई सिलेक्शन ही 40 नंबर का अटेम्प्ट करके आ रहे हो, नहीं ना, 70-75 तो मिनिमम करना है। तो आपको उस पेपर के हिसाब से सोचना है कि अगर पेपर इज इजी ठीक है यार मैं ज्यादा अटेम्प्ट करूंगा, पेपर अगर टफ है ना तो कट ऑफ भी तो कम होगी। लास्ट ईयर CLAT में पेपर टफ था, current affairs बहुत टफ आई थी, कट ऑफ कम हुई ना, कितने कम कम नंबरों पर लोगों का सिलेक्शन हुआ है। कहने का मतलब ये है, ये you need to find out, और ये कैसे फाइंड करोगे? विथ एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस कैसे आएगा? आप जितने मॉक नंबर ऑफ mocks दोगे। क्रिकेट का मैच है, ठीक है, कोई पिच टर्न करती है, कोई पिच टर्न नहीं करती है, ठीक है। अब जो पिच टर्न करती है आप देखना कि वहां पे बैट्समैन थोड़ा आराम से खेलता है, वहां रोहित शर्मा पहली बॉल पर छक्का नहीं मारेगा, पिच डिफिकल्ट होगी, पिच सपाट होगी, इजी होगी, मारेगा ना। तो रन का टारगेट कितने का डिसाइड करता है? जब रोहित शर्मा विराट कोहली उतरते होंगे तो ऐसा थोड़ा कि घर से डिसाइड करके आते हैं हम इतना बनाएंगे। वो पिच जिस तरीके से उन्होंने पढ़ी है, फिर जिस तरीके से वो पिच चलती है, पिच मतलब वो ग्राउंड, अगर टर्निंग पिच हुआ, बॉलर फेवर पिच हुआ, तो अगर उन्होंने दिमाग में बैठाया था कि 350 रन मारने हैं, उसको कम करेंगे यार, 280 290 भी हम टारगेट को डिफेंड कर लेंगे। तो ये आपको पेपर के हिसाब से डिसाइड करना है, ठीक है। इसके बाद कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन का मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं।
ठीक है, इस क्वेश्चन को सभी लोग रीड करिए एक बार, मैं भी आपके साथ रीड करता हूं। Which one of the following is context in which the term qubit, यहां पे एक टर्म लिखी हुई है क्यूबिट इज मेंशन्ड। ठीक है, अब काफी सारे लोग जो हैं क्यूबिट न्यूज में था तो इस चक्कर में सोचेंगे हमने current affairs की तैयारी तो पढ़ी तो थी, लेकिन हमने हमारी मैगजीन्स में या हमारे टीचर्स ने हमें नहीं पढ़ाया, मतलब हमें ये नहीं आता है। आप गलती क्या करोगे, आप इसको एक फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन समझ लोगे, बट ऐसा थोड़ा कि current affairs में हर कुछ फैक्ट बेस्ड है, नहीं ना यार, यहाँ पे कॉन्सेप्ट लगेगा। कॉन्सेप्ट कैसे लगेगा, ध्यान से सुनना। शब्द क्या लिखा हुआ है, क्यू प्लस बिट। ये बहुत सिंपल सी बात है कि बिट हो गया, बाइट्स हो गया, these are units to, uh, uh, calculate the size of computer का मतलब कंप्यूटर का स्पेस। जैसे इतने बाइट्स है, इतना बिट है। कितनी बार हमने बचपन से सुना है, कितनी बार हम लोग इस टर्म को यूज करते हैं। तो अब आपको क्यूबिट क्यों नहीं भी पता है तो बिट तो पता है ना, कंप्यूटर से रिलेटेड है। अब यहां पे देखो ऑप्शन देखना शुरू करते हैं। वायरलेस कम्युनिकेशन टेक्निक नहीं, विजिबल लाइट कम्युनिकेशन टेक्निक नहीं, क्लाउड सर्विस नहीं। अरे ये तो क्वांटम कंप्यूटिंग लिखा हुआ है, कंप्यूटिंग क्यू से क्वांटम, बिल्कुल सिंपल था। तो ये कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन था। जरूरी नहीं है कि current affairs में जो आपने पढ़ा है ना सब कुछ वही आने वाला है। आपने जो पढ़ा है उसका नॉलेज का यूज करके आपको आंसर लगाना है। बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर ऐसे निकल के आ जाएंगे जो आपने एग्जाम के लिए पढ़े भी नहीं होंगे। आपको पहले की आपकी जो नॉलेज होगी आज से लेके ट्वेल्थ तक जो आपने पढ़ाई करी है बचपन से लेके ट्वेल्थ तक, उसका भी यूज हो जाता है। जैसे मैं याद करता हूं जब मैंने CLAT पीजी क्रैक किया था आज से ढाई साल पहले, उस समय, अ, देयर वाज ए क्वेश्चन कि, अ, टैक्स के ऊपर जो टैक्स लगता है उसे क्या कहते हैं। अब कुछ इंसान, काफी सारे लोगों को जिनको मैं जानता था, उन्होंने इसको ना टैक्स लॉ का टॉपिक बना दिया कि यार ये टैक्स लॉ में था, हमने तो ये पढ़ा ही नहीं है, फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, हम तो गलत करके आ गए। But it was not a tax law question directly. Tax के ऊपर जो टैक्स लगता है, हमने कितनी बार सेस के बारे में पढ़ा है, शुगर सेस, ये सेस, वो सेस, लगाओ ना कॉन्सेप्ट लगाओ, दिमाग लगाओ, अपने आप आंसर निकल के आएगा। सेस बोलते हैं। तो ये वाली चीज जो होती है ना, ये आपको रिकॉग्नाइज करनी है। एक और एग्जांपल मैं दे देता हूं आपको कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन का, ठीक है। Which of the following is are the exclusive power of Lok Sabha, ठीक। एक्सक्लूसिव का मतलब सिर्फ उसी के पास है, सिर्फ लोकसभा के पास ही है। तो पहले तो टर्म बहुत ज्यादा ही, अ, वो है कि सिर्फ लोकसभा के पास है, ऐसी पावर ढूंढनी है, ठीक है। एक एक देखते हैं। Impeachment of the president of India, पर क्यों लोकसभा के पास कैसे हो सकती है, राज्यसभा भी तो है, दोनों ही इक्वल है हमारे देश में। तो, तो पहली चीज तो ये यही गलत हो गया, कॉन्सेप्ट कैसे लगना है। इसके बाद तो ratify the declaration of emergency, अरे यार सिर्फ लोकसभा इमरजेंसी कैसे डिक्लेयर कर सकती है, राज्यसभा भी करनी चाहिए। तो बचा ना, बात समझ में आ रही है। कहने का मतलब यह है कि आपको कॉन्सेप्ट कैसे लगाना है ये समझना होगा।
और हर चीज में फैक्ट बेस नहीं होता, और जहां फैक्ट बेस होता है वहां आप इग्नोर कर सकते हो। गलत हो रहा है फैक्ट बेस, उसका कुछ उपाय नहीं है, आप अपना रिवीजन करते रहो, पढ़ते रहो, अगर कुछ आएगा ठीक है, नहीं आया नहीं आया, लेकिन concept based and silly mistakes आपको अवॉइड करनी है। सिली मिस्टेक्स का बेसिकली रीजन होता है फोकस नहीं होना। फोकस दो तीन चीजों से हिलता है। एक तो आप जो थोड़े से बहुत ही दस बीस चीजों के बारे में सोचते रहते हो तो मेडिटेशन आप कर सकते हो, उससे मेडिटेशन से काफी हेल्प मिलती है। मेडिटेशन बोल रहा हूँ, मेडिटेशन। बट अगर नहीं भी करते हो तो आप अगर स्पोर्ट्स या ये सब भी खेलते थे तो उससे भी आपको बहुत हेल्प मिलती है फोकस करने में। लेकिन ये सब भी नहीं करते हो, अब तो टाइम भी नहीं है, आप मॉक दो, एग्जाम लाइक कंडीशन में मॉक दो, आपका फोकस डालने की हैबिट जो है वो बढ़ेगी। एंड लास्ट में एक मेथड का नाम मैं आपको बताऊंगा जिसका नाम है STN Method. ये आपके Manvendra Sir का मेथड है जिसको आप यूज कर सकते हो। Subject, topic, nature of mistake. आपको ना अपने मॉक के अंदर इन तीन चीजों को फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है? सबसे पहली चीज, किस सब्जेक्ट में सबसे ज्यादा गलती हो रही है। अगर आपको देखो, बहुत ही सिंपल बात ये कही गई है, बड़े-बड़े लोगों ने कही गई है, जब तक आपको अपनी गलती का पता ही नहीं होगा तो आप उसको रेटिफाई कैसे करोगे। तो सबसे पहली चीज तो आपको वो सब्जेक्ट ढूंढना है जिसमें सबसे ज्यादा गलती कर रहे हो। फिर आप उस सब्जेक्ट में देखो कि किस टॉपिक में ज्यादा गलती हो रही है, सीआर के किस टाइप के पैसेज में ज्यादा गलतियां हो रही है, फिक्शनल पैसेजेस में हो रही है या कुछ और पैसेजेस में हो रही है, लीगल में किस टाइप के पैसेजेस में हो रही है, कॉन्सेप्ट वाले जैसे टॉट, आईपीसी, कॉन्ट्रैक्ट वाले पैसेजेस या फिर जो current affairs से रिलेटेड आते हैं। आपको इस तरीके से ढूंढना होगा current affair में किस टॉपिक में मेरी ज्यादा लैक हो रही है, इंटरनेशनल अफेयर्स में हो रही है या इंडिया वाले टॉपिक्स में हो रही है या पॉलिटी सेक्शन में हो रही है, लीगल current affairs में हो रही है, कहाँ हो रही है, तो ये आपको फाइंड करना होगा। और नेचर ऑफ मिस्टेक्स भी ढूंढनी होगी कि नेचर ऑफ मिस्टेक्स देखना, आप जब पैटर्न फॉलो करेंगे, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, हमारे coaching में एक स्टूडेंट है Nandini, she is a very bright student and अच्छा कर रही है, मॉक में भी अच्छा करती है, लेकिन हो क्या रहा है उसके साथ, जैसे कुछ समय पहले तक हो रहा था कि she was constantly doing the same mistake in critical reasoning, कि भाई वो उसका एक थॉट प्रोसेस था, वो उसके हिसाब से आंसर लगाती थी और वो वही वही करे जा रही थी, ठीक है। वो मिस्टेक वो मतलब आप मान लो चार पांच mocks में कर रही थी, बाकी सेक्शन में बहुत अच्छे आ रहे थे, सीआर में नहीं आ रहे थे। बट व्हेन वी एनालिसिस, जब उसने मुझे बताया, मैंने भी उससे बात करी और उसने खुद भी अपनी मेहनत करी, तो उसको जब ये रियलाइज हुआ कि सीआर में, अ, ऐसे ऐसे मिस्टेक्स हो रही हैं सारी चीजें, तो last mock she scored around nineteen marks out of one twenty. तो मेरा ही कहने का मतलब है, और ये मार्क्स कम भी हो सकते हैं आगे, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कांस्टेंट रहेंगे, लेकिन एटलीस्ट कोशिश करी, कुछ समझ में आया तो एक मॉक में असर दिखा। कहने का मतलब ये है कि यू शुड फाइंड आउट कि किस सब्जेक्ट में गलती हो रही है, किस टॉपिक में हो रही है और नेचर क्या है, क्या मिस्टेक्स मैं कर रही हूँ, क्या वो सिली मिस्टेक है, क्या वो फैक्ट मिस्टेक है या वो कॉन्सेप्ट मिस्टेक है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। ये सारी चीजें अगर आप करेंगे तो it gonna help you a lot, a lot. अब एक और क्वेश्चन है, कितने कोचिंग्स के मॉक दें, तो मेरा इसका सिंपल जवाब है दो।
देखो, एक आप लोग जिस coaching में इनरोल्ड हो आप उसका दो, जैसे CLAT POINT के बच्चे हैं CLAT POINT का दें, और एक आप अपने हिसाब से दूसरा चुन सकते हो। या अगर आप किसी और coaching के हो, आप एक्स coaching के हो तो आप एक्स coaching का दो, प्लस आप एक किसी और coaching को चुन लो। ये मत करना कि telegram पे 50 mocks आ रहे हैं अलग-अलग coaching के, आप सब दे रहे हो। मैं आपको इसका रीजन बता देता हूँ। रीजन ये है कि एक एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, बहुत अच्छा एग्जाम्पल बताता हूँ। एक लड़का था, उसका नाम था रोहित, ठीक है। वो बहुत ही अच्छा स्टूडेंट था, सिर्फ CLAT POINT नहीं, there is a coaching X नाम की coaching, उसके mocks में भी उसके हमेशा 90 प्लस, 100 प्लस, 105 प्लस mocks में आते थे। एग्जाम से एक दिन पहले, दो तीन दिन पहले उसके एक दोस्त ने कहा कि यार तू बहुत छोटे-छोटे, मतलब ये सब इजी पीजी वाले पेपर्स हैं, तो इस एग्जाम, इस पर्टिकुलर coaching का देके देख, तेरे बड़े नंबर आएँगे, यहाँ पे दे, देखता हूँ तेरे कितने आते हैं। उसने चैलेंज के चक्कर में दे दिया मॉक, और वो जो coaching थी ना, वो इतने खतरनाक mocks बनाती थी, खतरनाक मतलब वो आपके लिए अच्छे नहीं है एज ए स्टूडेंट ना, वो आप लोगों के लिए अच्छे नहीं है। इट जस्ट कि for show off they are making कि भाई कुछ भी डाल रहे हैं, मैथ्स में कुछ भी डाल रहे हैं, ठीक है। करंट, uh, CLAT का है पाँच सौ पाँच सौ वर्ड्स देंगे, 450 वर्ड्स देंगे, वो 800 वर्ड्स का पैसेज बना रहे हैं, जस्ट टू बस अपना दिखाने के लिए डोमिनेंस की भैया हम हैं। उस बच्चे ने वो मॉक दे दिया, उस बच्चे के mocks में नंबर नहीं आए, कुछ नहीं तो 30 35 40 नंबर पेपर में कम हो गए। He didn't attempt the paper, CLAT का पेपर ही मिस कर दिया अगले ने। मेरे कहने का मतलब ये है, और ऐसा नहीं था कि वो पेपर अगर CLAT का देता सिलेक्शन नहीं होता, होता भाई पेपर तो ऐसा आया ना जो उसने बाकी सारे mocks दिए हैं, एक मॉक गलत दे दिया उससे गड़बड़ हो गई। तो कहने का मतलब है कि always choose your source wisely, ये ध्यान रखना। एंड लास्ट में एक और क्वेश्चन आता है स्टूडेंट का कि सर डर बहुत लग रहा है, डर बहुत है। तो एक चीज मैं आपको ना इस पे एक एग्जाम्पल देता हूँ। मेरा एक दोस्त था वरुण, कॉलेज में हम दोनों फ्लैटमेट्स थे। तो वो ना एग्जाम में मतलब उसको वो पढ़ाई नहीं करता था, उसे काफ़ी सारे बैक्स आती थी एग्जाम्स के अंदर। तो एक दिन मैं देखा कि मैं एग्जाम से एक दिन पहले जो है मैं पढ़ाई कर रहा हूँ और वो जो है अपनी बोतल लेके बैठा हुआ है। तो मैंने उससे पूछा भाई तुझे डर नहीं लगता क्या कि पेपर है फेल, फेल हो जाएगा ऐसा वैसा? तो व्हाट ही टोल्ड मी कि यार मुझे डर नहीं लगता और मैं चाहता हूँ कि मुझे डर लगे तो मैं पढ़ाई करूँ, बट मुझे एक्चुअल में डर ही नहीं लगता। मतलब आप लोगों के लिए मैं कहने का मतलब ये है मेरा कि अगर आपको डर लग रहा है ना, ये अच्छी चीज है, और सिर्फ आपके साथ नहीं हो रहा है बेटा, ये सबके साथ हो रहा है। जितने भी बच्चे जो सीरियस होंगे इस एग्जाम के लिए ना, सबको डर होगा, फियर ऑफ फेलियर होगा ही होगा। नहीं जिनको है ना उनको सोचना चाहिए कि यार मुझे फियर ऑफ फेलियर क्यों नहीं है। बात समझ रहे हो? डर इज गुड थिंग, और इंसान ना अपना मैक्सिमम पोटेंशियल भी डर में ही दे पाता है। बस ये कि उसको बहुत ज्यादा सोचना नहीं है, थोड़ा बहुत एंजाइटी और ये जो फीलिंग है ना नॉर्मल है, और ये एग्जाम के साथ आप सीख रहे हो, सीखोगे, आगे भी सीखोगे, लाइफ भर सीखोगे।
तो कहने का मतलब यह है कि don't be like Varun, although he is my good friend till now, but वो डर वाली चीज जो है ना, वो उसकी पॉइंट सही थी कि उसको डर नहीं था इसलिए वो नहीं कर रहा था। हम लोगों को डर था तो हम पढ़ लेते थे एग्जाम से एक दिन पहले कि फेल हो जाएंगे। तो वही आप लोगों के लिए भी डर है, it's a good thing, don't worry about it, ठीक है। Thank you so much. Uh, don't forget to like, share, subscribe the channel, and also you can visit our application for CLAT UG crash course as well as mocks. Thank you so much. Jai Hind.